The Lewis acid character of boron trihalides follows the order. Now guys ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट, बहुत बार रिपीट हुआ है। ये कह रहा है कि जो बोरोन ट्राइहेलाइड्स हैं जैसे B I three, B R three, B C L three, B F three, इनका एसिडिक कैरेक्टर क्या होता है। देखिए आप ये समझें कि जैसे जैसे हेलाइड्स का, जैसे बोरोन है, बोरोन के साथ जो भी हेलाइड जुड़ा हुआ होगा, जैसे जैसे उस हेलाइड का साइज बढ़ता जा रहा है, समझ रहे हैं, जैसे फ्लोरीन हो गया, समझ रहे हैं, जैसे chlorine, bromine, iodine down the group जा रहे हो तो इनका हेलाइड्स का, हेलोजन का साइज इंक्रीज हो रहा है। तो जैसे जैसे हेलोजन का साइज इंक्रीज होता है तो जो कॉरस्पॉन्डिंग boron tri halide है उसका लुईस एसिडिक कैरेक्टर भी इंक्रीज होता है। रीजन बीइंग बैक बॉन्डिंग, मतलब क्या है कि जैसे जैसे आप डाउन द ग्रुप जाते हो, जो बैक बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होती रहती है। ओके, नाउ वी नो कि जो P pi P pi back bonding है, समझ रहे हैं, जैसे इसमें देखिए P pi P pi back bonding हो रही है, करेक्ट। अब बिकॉज जब आप फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ आ रहे हो, हेलोजन का साइज इंक्रीज हो रहा है, इससे क्या होता है कि जो बैक बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होती रहती है, जिस वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो इसका लुईस एसिडिक कैरेक्टर है वो इंक्रीज होता रहता है, राइट। सो आप एक रूल ऐसे मान के चले कि जो P pi P pi back bonding की है स्ट्रेंथ है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है लुईस एसिडिक कैरेक्टर के, समझ में। सो इस वजह से क्या, और या ये कह दो कि जो हेलोजन का साइज है, समझ में, वो भी P pi P pi bending bonding से हेलोजन के साइज इनवर्स प्रोपोर्शनल है, समझ में। तो इसका मतलब down the group Lewis acidic character increase हो रहा है, करेक्ट। सो इसका मतलब क्या हो गया कि ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट आंसर है। आई होप गाइज आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा।